रहीम अस्सलाम वालेकुम आई होप सभी ठीक होंगे। Today will we talk about Bulgaria work permit from Pakistan India और अदर कंट्रीज़ मतलब कि हम बुल्गारिया का Work Visa आपको क्यों अप्लाई करना चाहिए और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं अपने घर बैठे, और क्या आपको work permit मिलने के कितने चांसेस और किन कैटेगरीज में आपको अप्लाई करना चाहिए, मतलब jobs in demand Bulgaria में कौन सी हैं, ए टू जेड तमाम चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आपने सारी चीज़ों को बड़े गौर से समझना है और बुल्गारिया का work permit आपको अप्लाई क्यों करना चाहिए। अब इसकी कई रीजंस हैं। देखें, आप पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, बांग्लादेश हैं, आप किसी भी कंट्री से हैं, आजकल हर बंदे की कोशिश है वो कनाडा चला जाए, वो यूएसए चला जाए, वो यूके चला जाए, Australia, New Zealand, famous countries. लेकिन यूरोप में ऐसे भी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे जॉब्स बहुत अवेलेबल हैं, टूरिज़्म बड़ा अच्छा है, लेकिन लोगों को पता नहीं है उनका। तो इन कंट्रीज़ में बड़े जो फेमस कंट्रीज़ हैं इनमें लोग एक दूसरे को देख के बैक टू बैक जाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाता है और जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ मतलब होती हैं लेकिन आपको मिलने के चांसेस कम रहते हैं। तो सिंपल बात यह है कि ऐसे कंट्रीज़ जहाँ पे जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हों, जॉब सेक्टर हो, Work Visa भी आप अप्लाई कर सकते हो, कंपटीशन कम हो, तो इन कंट्रीज़ में आपको Work Visa मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इन्हीं कंट्रीज़ में से एक कंट्री है बुल्गारिया। सबसे पहले एक चीज़ को आप जहन में बिठा लें कि वीडियो बनाने का मकसद हरगिज़ नहीं होता कि आपने वीडियो को देख के अप्लाई करना है और आपने बुल्गारिया चले जाना है। वीडियो बनाने का मकसद होता है आपको एक पॉइंट देना, उस पॉइंट पर मज़ीद रिसर्च करनी अपनी, उस पर मज़ीद आगे रिसर्च करके फिर अप्लाई करना, अपनी मतलब हंड्रेड परसेंट रिसर्च को कंप्लीट करके अप्लाई करना, अपने एफर्ट्स पूरे करके अप्लाई करना, फिर आपको work permit मिलता है। अब ऐसा नहीं होता कि मैंने बता दिया, आपने मेरी वीडियो को देख के अप्लाई कर दिया और आपको work permit मिल जाएगा। तो एफर्ट्स और पेशेंस, ये दोनों चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अच्छा, बुल्गारिया आपने नाम तो सुना होगा लेकिन बहुत कम लोगों ने यहाँ पे जॉब अप्लाई करने के लिए ट्राई किया होगा। जॉब काफ़ी अच्छी है और करेंसी यहाँ की पाकिस्तानी सौ रुपये के बराबर है। लीव करेंसी है यहाँ की जो कि हंड्रेड रुपीज़ के बराबर है पाकिस्तानी, और Indian I think fifty rupees के करीब है। तो यूरोपियन कंट्री है, यूरोपीय यूनियन का मेंबर है बुल्गारिया। अच्छा, सबसे पहले बात यह है कि Work Visa हासिल करने के लिए आपको सबसे पहले जॉब चाहिए होगी। अब जॉब आप तभी अप्लाई करेंगे जब आपको पता होगा कि बुल्गारिया में jobs in demand कौन सी हैं। जब jobs in demand आपको पता होंगी तभी आपको अप्लाई अप्लाई करने का सारा प्रोसेस आगे मैं आपसे शेयर करता हूँ कि आपने अप्लाई कैसे करना है। लेकिन उससे पहले आप jobs in demand देख लें कि आपकी जो फील्ड है वो इस लिस्ट में मौजूद है या नहीं, जो कि बुल्गारिया में जॉब सेक्टर अवेलेबल है। अगर तो आपका ऑक्यूपेशन इस लिस्ट में अवेलेबल है, जो कि आगे मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप अप्लाई कर दें। आपको इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट है एफर्ट्स और पेशेंस रख के अप्लाई करते हैं तो हंड्रेड परसेंट है Work Visa मिलेगा। लेकिन अगर आपकी इस लिस्ट में नहीं है तब भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर चांसेस आपको कम है क्योंकि इन डिमांड जॉब्स में आपकी फील्ड नहीं है।
सबसे पहले आप देख लें कि जो जॉब्स इन डिमांड हैं वो कौन कौन सी हैं। लिस्ट पर आपके सामने चल रही हैं, ये जितनी भी जॉब्स हैं वो इन डिमांड हैं, Bulgaria में अवेलेबल हैं, आप इनमें ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपको ये तो पता चल गया जॉब्स इन डिमांड कौन सी हैं, आपने अपनी जॉब, आपकी फील्ड से रिलेटेड जॉब यहाँ पे मौजूद है इस लिस्ट में, लेकिन आप अप्लाई कैसे करेंगे। अब अप्लाई करने का प्रोसेस सिंपल भी है, थोड़ा मुश्किल भी है। अब आपने इस, इस चीज़ को भी बड़ी गौर से समझना है। अच्छा, जॉब अप्लाई करने के प्रोसेस में जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि जॉब अप्लाई करने से पहले आपने कुछ चीज़ों को बड़ी गौर से समझना है। देखें, सबसे पहली बात तो ये कि आपने अपनी फ़ील्ड में रहते हुए अप्लाई करना है। मतलब आपकी फील्ड, फॉर एग्जांपल आपकी, आप इलेक्ट्रिशियन है, प्लम्बर है, जो भी आपकी फील्ड है, फॉर एग्जांपल आप इलेक्ट्रिशियन है, तो आपने ये देखना है कि जो Bulgaria के Jobs Portals हैं, जो कि आगे आपसे मैं शेयर करूंगा सारा प्रोसेस, आपने जितने भी फॉर एग्जांपल Bulgaria के Jobs Portals पे 1500 इलेक्ट्रिशियन की जॉब्स अवेलेबल हैं, तो आपने कोशिश करना है उन 1500 में से 700 जॉब्स में अप्लाई करें। आप अप्लाई करना इतना मुश्किल भी नहीं है, फ्री भी है, तो एफर्ट आपने करनी है। ये नहीं कि मतलब 10-12 में अप्लाई किया फिर किए ही नहीं। भाई इतनी जॉब्स में अप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं से तो रिस्पॉन्स आएगा ना, इंशाल्लाह आएगा, अगर आप अपनी एफर्ट्स पूरी करते हैं, पूरी उम्मीद से अप्लाई करते हैं। मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं करना कि आपकी इलेक्ट्रिशियन फील्ड है, आपने एक साइड पे इलेक्ट्रिशियन अप्लाई कर दिया, दूसरे जॉब पोर्टल पे आपने ड्राइवर अप्लाई कर दिया, तीसरे पे आपने प्लम्बर अप्लाई कर दिया। ऐसे आपकी जो सीवी है वो रिजेक्शन लिस्ट में जाएगी और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के आप हत्थे चढ़ जाएंगे और आप फिर work visa आपको मिलने के चांसेस बहुत कम रहेंगे। तो याद रखें, मतलब उसी ऑक्यूपेशन में अप्लाई करें जो कि आपकी फील्ड है, क्योंकि आगे आपका इंटरव्यू होगा। अगर आपकी वो फील्ड नहीं थी, आपने अप्लाई कर दिया, आपको रिस्पॉन्स आ गया तो फ़ायदा नहीं है। इंटरव्यू में आप फंस जाओगे, आपको कुछ आता ही नहीं है। इंटरव्यू भी क्लियर कर लिया, आगे आपको जॉब नहीं आएगी, करना नहीं आएगा तो आपको वापस भेज दिया जाएगा। तो ये चीज़ें बड़ी गौर करने वाली होती हैं। अच्छा, अब आपने अप्लाई करने के प्रोसेस पे आते हैं। सबसे पहले आपने एक सीवी और कवर लेटर किसी भी टाइपिंग सेंटर से इंग्लिश में बनवा लें और परफेक्ट सा करके बनवा लें। आपकी एजुकेशन यार मैटर नहीं करती, आपकी एजुकेशन जो भी है, आपका जो वर्क है और साथ में वर्क एक्सपीरियंस है, ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं एम्प्लॉयर के लिए। एम्प्लॉयर आपकी डिग्रियां नहीं देखता, एम्प्लॉयर आपकी एजुकेशन नहीं देखता, वो आपका वर्क एक्सपीरियंस देखता है। उसने आप, आपसे काम करवाना है, आपकी डिग्रियां नहीं देखनी। तो वर्क एक्सपीरियंस होना लाजमी है आपकी फील्ड में। तो अपनी अच्छी सी सीवी बनाएं, उसमें सारी चीज़ें मेंशन करें और अपना वर्क एक्सपीरियंस ऐड करें साथ। और कोशिश यार ये करें कि वर्क एक्सपीरियंस फेक ना लगाएं, जेन्युइन लगाएं। जो भी आपका वर्क एक्सपीरियंस है जेन्युइन लगाएं, फेक कोई चीज़ ना लगाएं। अच्छा, अब आपने क्या करना है, आपने जो आपकी सीवी और कवर लेटर है इसकी फ़ोटोज़ आपने लेनी है अपने मोबाइल पे, या उनकी स्कैन कॉपी ले लें। वो आपने अपने मोबाइल, लैपटॉप, पीसी जहाँ से भी आप अप्लाई करना चाह रहे हैं उसमें स्कैन कॉपीज़ होनी चाहिए अच्छी। अच्छा, अब आपने क्या करना है, आपको स्क्रीन पे कुछ Jobs Portals फ्लैश कर रहे हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक्स मिल जाएंगे। इन Jobs Portals पे जाना है, अपनी फील्ड से रिलेटेड जॉब search करनी है। कोशिश करें जो लिस्ट मैंने आपको आगे, आगे आपको दिखाई, आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं, उसमें अगर आपका ऑक्यूपेशन मौजूद है तो लाजमी यार अप्लाई करें। अच्छा, सेकंड चीज़ ये है कि आपने, मैंने बता चुका, बता चुका हूँ कि कोशिश करनी है जितनी भी, अच्छा ये चीज़ का ख्याल रखें, उस जॉब में अप्लाई करें जो कि लेटेस्ट है। मतलब एक्सपायर डेट में कम अज़ कम एक हफ़्ता पुरानी जॉब में अप्लाई कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। इससे ज़्यादा कोई पुरानी जॉब हो उसमें अप्लाई ना करें। कोशिश करें जो लेटेस्ट एक दो दिन पुरानी जॉब्स हों उन्हीं में अप्लाई करें। तो डेट का लाजमी ख्याल रखें और कोशिश करें जितनी भी आपकी फील्ड में जॉब निकल रही हैं उनमें अप्लाई करते जाएँ। अप्लाई करने का कोई मुश्किल प्रोसेस नहीं होता। अप्लाई करने के लिए सिंपल आपके पास सीवी और कवर लेटर जो होगा उसमें सारी चीज़ें आपकी मेंशन होगी। आपने जो जॉब सेलेक्ट की है उसमें सारी चीज़ें पढ़ के आपने एंड पे आना है। एंड पे आपको एक ईमेल एड्रेस एम्प्लॉयर का पर्सनल ईमेल मिलेगा, उस पर आपने अपनी सीवी और कवर लेटर एम्प्लॉयर को सेंड कर देना है। अच्छा, अब पहला प्रोसेस ये रहता है अप्लाई करने का, सिंपल है। जो दूसरा तरीका है वो ये है कि आपने एंड पे कंपनी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट दी होती है कि अप्लाई ऑन कंपनी वेबसाइट, आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इन आप डायरेक्टली पहुँच जाएंगे, आपको डायरेक्टली कंपनी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाएगी। वहाँ पे आपने एक फॉर्म फिल करना है और बाद में अपनी सीवी कवर लेटर साथ अटैच करके अप्लाई कर देना है। तो ये दो चीज़ें सिंपल दो तरीके होते हैं अप्लाई करने के। अच्छा, अब आपने अप्लाई करना तो कोई मुश्किल नहीं था, आपने अप्लाई कर दिया। अब क्या होगा कि अगर एम्प्लॉयर आप में इंटरेस्टेड है, उसको आपकी सीवी पसंद आई है, वो आपको जो आपने सीवी में ईमेल लिखी थी या फ़ोन नंबर दिया था उस पर आपसे कांटेक्ट करेगा, आपको सारी चीज़ें बता देगा कि यार ऐसे ऐसे हम आपका इंटरव्यू करेंगे, आपका स्काइप के ज़रिए या किसी भी और प्लेटफॉर्म के ज़रिए इंटरव्यू करेगा या ऑडियो कॉल पे कर लेगा। इंटरव्यू आप क्लियर करते हैं, फिर वो आपका Work Visa प्रोसेस शुरू करेगा। आपने डी Visa अप्लाई करना है जो कि आपने Bulgaria के एम्बेसी के, के थ्रू कर देना है। अगर वो दुबई में मौजूद है वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा, अगर वो Pakistan में है तो आपके लिए बेनिफिट है। आपने Bulgaria की एम्बेसी में डी Visa अप्लाई करना है और जो आपका एम्प्लॉयर है वो आपका Work Visa वहाँ से अप्लाई करेगा। तो इस तरह होगा कि आप डी Visa पे यहाँ से जाएंगे Bulgaria और वहाँ पे अपना Work Visa आप अप्लाई करेंगे, मतलब आप, आप गेट करेंगे एम्प्लॉयर से, एम्प्लॉयर ही आपका Work Visa अप्लाई करेगा। किसी किस्म की कोई फ़ीस आपसे चार्ज नहीं करेगा, सारा प्रोसेस एम्प्लॉयर खुद करेगा। डी Visa की आपको फ़ीस पे करनी पड़ सकती है एम्बेसी में, वो भी किसी बंदे को आपने पे नहीं करनी, वो डायरेक्ट आपने एम्बेसी को डी Visa की फ़ीस पे करनी है। अच्छा यार, अब बात यह है कि ऐसा नहीं है बिल्कुल कि मैं कह रहा हूँ कि आपने, क्योंकि आसान अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत आसान है और फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप किसी एजेंट के पास जाते हैं, वो आपसे आठ दस आठ दस लाख रुपए लेता है और फिर रिस्क पे रहते हैं कि पता नहीं यार वो Work Visa लेके दे पाएगा भी या नहीं, और ये पैसे भी इतनी बड़ी रकम है। तो यार ये जो तरीका है ये है भी लीगल, बहुत से लोगों को Work Visa मिलता भी है जो एफर्ट्स करते हैं, पेशेंस रखते हैं, जो अपनी प्रोफेशनल तरीके से सारा काम करते हैं, प्रोसेस को समझ के करते हैं, तो उनको मिलता भी है। ये एक लीगल वे है, इंटरनेशनल वे है। अच्छा, अब चीज़ें ये हैं कि एक तरफ से आप आठ दस लाख रुपए दे रहे हैं और रिस्क पे है काम, एक तरफ से आप अपनी एफर्ट पूरी करके अप्लाई कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आप अप्लाई कर रहे हैं, आपका एक रुपया भी नहीं लग रहा, तो इसमें क्या हर्ज है अप्लाई करने के लिए? अब इसका मतलब ये कतन नहीं होता कि मैंने आपको बताया आसान सा प्रोसेस था अप्लाई करने का, आपने अप्लाई किया तो एक महीने बाद ही आप चले जाओगे Bulgaria, इसको दो महीने लग सकते हैं, चार महीने भी लग सकते हैं। तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है और एफ़र्ट्स बड़ी ज़रूरी हैं। जितनी आपने एफ़र्ट्स अच्छी करनी है, जितनी सीवी अच्छी होगी, एम्प्लॉयर उतना ही आप में इंटरेस्टेड होगा और आपसे सारी वो चीज़ें डिस्कस कर लेगा, आपको हायर कर लेगा। तो यार मतलब बात यह है कि कोशिश किया करें, और भी कनाडा, यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, इन कंट्रीज़ के अलावा भी बड़े कंट्री हैं यार। यूरोप में ऐसे मुल्क मौजूद हैं जिनका आपको पता ही नहीं है और वहाँ पे जॉब्स भी अवेलेबल हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है, चंद एक लोगों को पता है। तो आप ऐसे कंट्रीज़ में में अप्लाई करना किया करें, क्योंकि कनाडा हर बंदा ही कनाडा में अप्लाई कर रहा है, यूएस से वहाँ पे हर बंदा अपनी सीवी भेज रहा है। तो जो ऐसे कंट्रीज़ हैं इनका लोगों को पता ही नहीं है। आप यहाँ पे अपनी सीवी सेंड करें, अपनी किस्मत तो आजमाएँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपका कौन सा कोई पैसा लग रहा है। टाइम है आपका पाँच दस मिनट में अप्लाई कर सकते हैं, पंद्रह मिनट में, बीस मिनट में, या आप मैक्सिमम आधा घंटा। तो कोई इतनी दिक्कत नहीं है यार। रोज़ आप दो तीन जॉब में अप्लाई कर दिया करें अपना आधा घंटा लगा के। हो सकता है आपको जब रिस्पॉन्स आ जाए तो सोचिए आपके आठ दस लाख रुपए जो एजेंट को दे रहे हैं वो भी बचेंगे, आपका फ्यूचर बन जाएगा। तो यार मेरा मकसद तो यही होता है कि मैं आपको जो यूनिक कंट्रीज़ हैं जिनका लोगों को इतना पता नहीं है उनके Jobs Portals आप तक पहुंचाऊं ताकि आप उनमें अप्लाई करें और आपको Work Visa मिलने के चांसेस ज़्यादा हों। मतलब अब ये नहीं है कि मैं आपको कनाडा के बता दूं, क्योंकि ऑलरेडी कनाडा में बहुत से लोग सेटल्ड हैं और लाखों सीवियाँ जाती हैं दुनिया से कनाडा में। तो ऐसे कंट्रीज़ में ट्राई करें जहाँ पे कंपटीशन नहीं है, लोग ट्राई नहीं ज़्यादा कर रहे। उनमें से Bulgaria एक कंट्री था, पता होगा कुछ लोगों को, लेकिन Work Visa के लिए Jobs Portals के थ्रू बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं और ज़्यादातर हायरिंग Jobs Portals के थ्रू ही होती है। ये Bulgaria से अप्रूव्ड Jobs Portals हैं। तो अगर आप अपनी एफर्ट्स पेशेंस रखते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको 90% है कि आपको Work Visa मिलेगा। तो I hope ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए कुछ ना कुछ हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो से थोड़ा सा भी आपको नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपको चैनल पे यूरोप एशिया के कंट्री से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और जॉब्स मिलती रहती हैं। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली इन्फॉर्मेशन और जॉब आप मिस ना कर पाएँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें अपना और अपनी फैमिली का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, ALLAH HAFIZ.